सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो आपका Paytm Wallet का जो बैलेंस है उसे किस तरीके से आप इजीली अपने Bank Account में किस तरीके से ट्रांसफ़र कर सकते हो। आज की इस वीडियो में मैं इसी बारे में बताऊंगा। पूरा कंप्लीट ए टू जेड पूरा प्रोसेस इस वीडियो में होने वाला है, तो वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको Paytm को ओपन कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे Paytm को ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। उसके बाद में आपको स्लाइड करना है और यहाँ पे पासबुक में चले जाना है। जैसे आप यहाँ पे पासबुक पे चले जाते हो तो यहाँ पे जो यहाँ पे लिखा रहा है Paytm बैलेंस, यहाँ पे मेरा जो Paytm बैलेंस है वो यहाँ पे सैंतीस रुपये के करीबन पड़े, यानी कि थर्टी सेवन रुपीज़ यहाँ पे पड़े हुए हैं। और यहाँ पे मेरा जो लास्ट ट्रांजेक्शन हुआ था वो हुआ था एक हज़ार का, यानी कि यहाँ पे टुडे यहाँ के दस पाँच पे हुआ था। तो अब इसे हमें जो सैंतीस रुपये यानी कि थर्टी सेवन रुपीज़ है इसे हमें हमें Bank Account में भेजना है। तो हमें किस तरीके से भेज सकते हैं, तो यहाँ पे हमें स्लाइड करना है, इस पर टच करना है, तो ये कुछ इस तरीके से होगा। उसके बाद में इसे आपको दो बार टच करना है, लगातार आपको दो बार टच करोगे तो ये यहाँ पे कुछ इस तरीके का यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ से देख सकते हो पहला आपको रिक्वेस्ट यहाँ पे देख सकते हो रिक्वेस्ट स्टेटमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप स्टेटमेंट मंगवा सकते हो। दूसरा हो गया Send Money to Bank, यहाँ पे तीसरा हो गया add money to Paytm wallet, और ऑटोमेटिकली ऐड मनी करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पे इजीली कर सकते हो। तो गाइस हमें करना है यहाँ पे जो बैंक में हमारा पैसे ट्रांसफ़र करना है तो हमें बैंक में भेजना है। तो यहाँ पे सेंड मनी पे आपको क्लिक करना है, Send Money to Bank. यहाँ पे आपको अमाउंट डालना है, यहाँ पे अमाउंट याद रखना, अमाउंट वही डालना है, यानी कि बीस रुपये से अगर आप यहाँ पे कम डालोगे, जैसे कि मान लो मैं उन्नीस रुपये यहाँ पे डालता हूँ तो ये मेरा यहाँ पे उन्नीस रुपये नहीं लेगा। ये पूरा मैक्सिमम यहाँ पे आपको बीस रुपये से आप कितने यहाँ पच्चीस हज़ार तक भेज सकते हो। तो मैं यहाँ पे बीस रुपये यहाँ पे लिख देता हूँ। तो बीस रुपये लिखने के बाद में मैं प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये पहले से ही यहाँ पे Bank Account ऐड कर रखे थे। अगर आपको नहीं कर रखे हैं तो यहाँ पे देख सकते हो सिलेक्ट your Bank Account बोल रहा है, तो यहाँ पे ऐड न्यू पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर फिलअप कर देना है, जो भी आपका अकाउंट नंबर है। उसके बाद में यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड डाल देना है, जो भी आपका बैंक का जो आईएफएससी कोड है वो यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पे अकाउंट का होल्डर नाम डाल देना है, जो भी यहाँ पे। और अगर आप प्रोसीड करते हो तो यहाँ पे देख सकते हो मैं प्रोसीड यहाँ पे कर देता हूँ। मैंने कोड यहाँ पे गलत डाला था गाइस, वो यहाँ पे मैं ऐसे ही डाल रहा था। तो यहाँ पे मैं Paytm का यहाँ पे कोड डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैं Paytm का ही यहाँ पे कोड डाल देता हूँ। Paytm का जो कोड है गाइस, अगर आपको Paytm का आईएफएससी कोड पता नहीं है तो ये गाइस ये Paytm का आईएफएससी कोड है, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ और यहाँ पे मैं प्रोसीड पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कंफर्म बोल रहा है कि आपका जो ओटीपी और ये मैच कर लिया है, यानी कि आपका जो अकाउंट नंबर है वो मैच कर लिया। आपको यहाँ पे फिर से अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा। और जैसे आप अकाउंट नंबर डाल के कंफर्म करोगे तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे चार्ज लगेगा गाइस, बट यहाँ पे अभी हमारा ज़ीरो परसेंट चार्ज लग रहा है, यानी कि जो हमारा बीस रुपये हम Bank Account में Transfer करेंगे तो यहाँ से हमें टोटल बीस रुपये ही देने पड़ेंगे, बट अभी आपको कोई चार्ज यहाँ पे नहीं देना पड़ेगा। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे ये आपके Bank Account में ईजिली यहाँ से Transfer हो जाएंगे। यहाँ पे एक ओटीपी आएगा, आपके मोबाइल नंबर जो रजिस्ट्रेशन है उस पर एक ओटीपी आ गया है। तो यहाँ पे आपको एक ओटीपी को फिलअप करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरे इस पे ये ओटीपी आ चुका है। तो मैं यहाँ पे ओटीपी को यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ और कंफर्म पे क्लिक करता हूँ। तो ये मेरे दस रुपये यहाँ से, ए, बीस रुपये सॉरी, तो ये मेरे Paytm की जो बैंक है उस अकाउंट में बीस रुपये यहाँ पे मनी देख सकते हो, money send to bank successfully. तो इस तरीके से बैंक में मैंने बीस रुपये भेज दिए।
वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना।